elvish yadav की टीवी इंडस्ट्री या बॉलीवुड इंडस्ट्री में हमेशा ही एक बोलबाला नजर आया ही है। ऐसे में उनके चाहने वाले वहां जरूर देखने को मिले हैं और इसी में एक जुड़ चुका है नाम sambhavna seth का। sambhavna seth हाल ही में एक इंटरव्यू देती हुई सामने आई, जहां पर उन्होंने ये बताया कि एल्विश आखिर कितने रिस्पेक्टफुल इंसान हैं। संभावना ने क्लियर कहा है कि उनका एल्विश से कोई मतलब नहीं, ना ही कोई दोस्ती है, ना ही आज तक कभी बात हुई है। लेकिन हाँ, एक इंसिडेंट जरूर है जिससे वो ये जानती है कि एल्विश जानता है कि सीनियर को किस तरह रिस्पेक्ट देनी चाहिए। उनसे इंटरव्यू में पूछा गया कि आखिर आप अभिषेक, एल्विश, शोएब दीपिका, इनके किसके व्लॉग्स के बारे में या किसके इंसान के बारे में कुछ कहना चाहेंगे। यहाँ पर उन्होंने व्लॉग्स नहीं बल्कि इंसानियत पर बात की, उनकी पर्सनालिटी पर बात की और वो सिर्फ एल्विश के बारे में बात करती हुई नजर आए, और जिससे उनका ये क्लियर था कि वो किसी और को जानती नहीं है या किसी का काम उन्होंने नहीं देखा है और ना ही एल्विश का उन्होंने देखा। उनका कहना है कि मैंने कभी वो व्लॉग्स खास कभी देखे नहीं किसी के, लेकिन हाँ, मैं एल्विश के बारे में इतना ज़रूर कहना चाहूँगी कि एक इवेंट था जहां पर हम दोनों का आमना सामना हुआ। एल्विश मेरे आगे से गुजर कर जा रहा था, उसने हेलो हाय नमस्ते न मैंने की न उसने, लेकिन एक रिस्पेक्टफुल एक जेस्चर होता है आंख झु-, आंख बंद कर कर हल्का सा सर झुकाकर किसी को हाय हेलो कहने का, जो अपने सीनियर को इंसान करता है और उसकी रिस-, उसके लिए रिस्पेक्ट दिखाता है। संभावना ने कहा, एल्विश ने जब मेरे साथ ऐसा किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि हम सिर्फ एक्टर्स ही नहीं, हम इंसान सिर्फ रिस्पेक्ट के भूखे होते हैं और जब इस तरह की कोई रिस्पेक्ट दिखाता है तो देखकर बहुत अच्छा जरूर लगता है। और एल्विश की इस तारीफ के बाद संभावना ने जिस तरह एल्विश आर्मी का दिल जीता है, ये तो अलग ही बात है। क्या कहेंगे इसके ऊपर आखिर आप सभी कमेंट करके हमें जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल भी ना जाए।